दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा रिवर्स पार्किंग कैमरा की, ठीक है। इसमें कैमरा और screen दोनों मैंने Amazon से ऑर्डर किए हैं। डेफिनेटली purchase link मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये screen है और screen में आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन केबल्स है, तीन कनेक्टर्स है। रेड वाला जो है पावर का है, ट्वेल्व वोल्ट पावर दिया जाएगा। और ये जो येलो और वाइट है ये इसका कैमरा इनपुट है। इसी सेम screen में हम दो कैमरास कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर नीचे एडेसिव टेप दिया है जिससे हम इसे dashboard पर चिपका सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है एक कनेक्टिंग केबल, काफ़ी लॉन्ग है क्योंकि पीछे कैमरा रहेगा, पीछे से लेकर आगे dashboard तक के लिए काफ़ी लंबी केबल इन्होंने दी है जो कि हमें ज़रूरत भी रहेगी लगाने की। और इसके अलावा हमारा जो कैमरा है आप देख सकते हैं नाइट विजन कैमरा है और यहाँ पर चारों तरफ एलईडीज़ लगी हुई है इसके, ठीक है। तो उसकी वजह से हमको व्यू काफ़ी अच्छा आ जाएगा। तो ये हमारा कैमरा है और कैमरा के साथ जो इसका कनेक्टर है देखिए ज़रा, यहाँ पर दो कनेक्टर्स है। रेड वाला जो है अगेन 12 वोल्ट पावर सप्लाई का है और जो येलो वाला है वो इसका वीडियो आउटपुट है, जैसे हम screen के येलो वाले कनेक्टर से जो कि इनपुट है वीडियो उससे जोड़ेंगे। यहाँ पर ये दो केबल्स आई है, आप देख सकते हैं दोनों 12 वोल्ट का पावर जैक है। इसे हम बैटरी से जोड़ सकते हैं या फिर हमारे कार में जो रिवर्स पार्किंग लाइट होती है, रिवर्स की जो लाइट होती है ना, उससे जोड़ सकते हैं। बताऊंगा कैसे जोड़ना है। अच्छा, पैकेज में आपको ये वारंटी कार्ड मिलेगा जो कि चाइनीज़ है। I don't think so कि वारंटी आपकी कभी क्लेम हो पाएगी। इसमें साथ में आपको ये वाला बिट मिलेगा। इस बिट से हम ड्रिल करके इतना बड़ा होल कर सकते हैं कि कैमरा आसानी से लग जाए, ठीक है। केवल इतना ही सामान आपको पैकेज में मिलेगा और ये काफ़ी कुछ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसे एक बार टेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद में मैं आपको इसे कार में लगा कर भी दिखाऊंगा कैसे लगेगा, कैसे ये कार में इंस्टॉल होगा। सबसे पहले हमें केवल इसको चेक करना है। तो चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारे 12 वोल्ट के जो डीसी जैक आए हैं ये रहे, ठीक है। तो इसके जो ये दो वायर्स, एक रेड है और एक ब्लैक है, तो दोनों रेड को आपस में कनेक्ट कर देंगे और दोनों ब्लैक को भी आपस में एक दूसरे से कनेक्ट कर देंगे इस तरह से। देखिए दोनों ब्लैक जो है ये दोनों मैं आपस में जोड़ देता हूँ और इसे मैं जो है किसी 12 वोल्ट के अडेप्टर या बैटरी से पावर दे दूँगा चेक करने के लिए केवल। ये रेड वाले दोनों वायर भी मैंने आपस में इस तरह से कनेक्ट कर लिए हैं। अब चलिए इसको जो है ये दोनों जो हमारे पावर जैक है इसको हम लगाएंगे, एक को तो screen में और दूसरे को लगा देंगे हमारे कैमरा में, ओके। और अब इनके जो दूसरा एंड है, अब ये देखिए इन दोनों का आपस में हम कनेक्ट नहीं कर पाएंगे ना, तो इसके लिए हमारे पास ये केबल आई है पैकेज में। इस केबल के थ्रू मैं कैमरा को जो है यहाँ कैमरा को जोड़ा, कैमरा का ये आउटपुट है, ठीक है, और ये हमारी screen का इनपुट है येलो वाला, इससे जोड़ देंगे, ठीक है। अब हम इसको जो है बस पावर सप्लाई से जोड़ देते हैं और पावर सप्लाई के लिए मैं यहाँ पर अडेप्टर यूज़ कर सकता हूँ और बैटरी भी कर सकता हूँ। फॉर्चुनेटली मेरे पास बैटरी है तो मैं इसे 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर देता हूँ।
ठीक है, तो ये वायर वायर को थोड़ा सा व्यवस्थित कर लेते हैं। इसके बाद ये दोनों वायर को जो है हम रेड को प्लस और ब्लैक को माइनस देंगे 12 वोल्ट, और इसको पावर देकर हम चेक करेंगे। ठीक है, तो ये हमारी बैटरी है, एक्साइड ब्रांड की है। ठीक है, और ये टू व्हीलर की ही बैटरी है, पर 12 वोल्ट की है, इसलिए हम आसानी से इस किट को हम टेस्ट कर पाएंगे। ओके, तो यहाँ पर जो हमारे दो वायर्स थे इनको मैं यहाँ पर इस बैटरी से जोड़ने वाला हूँ। ठीक है, तो ये यहाँ पर इसका नेगेटिव है, नेगेटिव है तो यहाँ पर ब्लैक वाला कनेक्ट होगा। स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम आसानी से इस वायर को यहाँ पर जोड़ लेंगे। ठीक है, और जो रेड वाला वायर है वो पॉजिटिव का है, तो पॉजिटिव का टर्मिनल हमारा यहाँ पर है, तो इसको मैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से थोड़ा सा ओपन करता हूँ और रेड वाला वायर जोड़ देता हूँ। तो जैसे मैंने जोड़ा, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर कैमरा का व्यू आना शुरू हो गया है। देखिए ये कैमरा है, कैमरा को जैसा रोटेट कर रहा हूँ वैसा स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल मैकेनिज्म है, आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो इसे डेफिनेटली हमने टेस्टिंग इतनी आसानी से कर लिया है, तो हम इसको जो है चेक भी उतनी, इंस्टॉल भी उतनी आसानी से कर लेंगे। ठीक है, अभी जो है कैमरा का लाइट भी चल रहा है, लेकिन काफ़ी डीम है, हमारा बैटरी डीम है ना, इसलिए जो है यहाँ पर कैमरा का जो लाइट है वो इतना अच्छा व्यू नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ऐसे चलिए हम कार में इंस्टॉल करते हैं और फिर आपको बताता हूँ कैसा ये लगेगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैं रूम के अंदर इसको रोटेट कर रहा हूँ कैमरा को, तो आप रूम का पूरा व्यू देख पा रहे होंगे। अभी ये मेरा हाथ है, आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर आ रहा है। ठीक है, तो कैमरा के सामने जो भी चीज़ होगी डेफिनेटली इस स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगी। ठीक है, रिवर्स पार्किंग कैमरा है ये, तो इसका व्यू एंगल जो है ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, ज़्यादा वाइड नहीं होता है, केवल नियर बाय ऑब्जेक्ट्स को व्यू करने के लिए इसका ऑटो फोकस होता है। ठीक है, तो चलिए ये काफ़ी कुछ देख पा रहा है। 8 से 10 फीट मैक्सिमम इसका रेंज रहता है, 10 फीट के बियॉन्ड कोई चीज़ ये नहीं देख पाएगा। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा 10 फीट तक तो अच्छा दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं पूरा रूम यहाँ दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ये हमारी कार है, छोटी सी प्यारी सी फैमिली कार वैगन are. Okay, तो मैं इसको ओपन करता हूँ, ओप्स बंद हो गया। तो इसको मैंने यहाँ पर अनलॉक किया और ये जो सामान मैं लेकर आया हूँ इसे मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ। बहुत ही आसानी से आप देखेंगे 10 मिनट का वीडियो है, 10 मिनट के अंदर ही हम पूरा इंस्टॉल कर लेंगे, कोई मुश्किल नहीं आएगी। आप खुद भी घर पे इंस्टॉल कर सकते हैं, थोड़ा बहुत अगर आप काम जानते हैं वायर्स का और कार के बारे में अगर थोड़ा बहुत नॉलेज है, कैसे बोल्ट खोलने हैं, कैसे इसका कनेक्शन करना है, तो आसानी से आप खुद भी कर पाएंगे। कोई इतना टिपिकल जॉब नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इसको जो है हमें फिक्स करना है, तो इसको मैं यहाँ पर फिक्स करूँगा। फ़िलहाल मैं यहाँ पर जो ये कैमरा का माउंटिंग है, सॉरी फ़ोन का माउंटिंग, इसे निकालता हूँ और ये स्क्रीन मुझे यहाँ लगानी है। देखिए रिवर्स पार्किंग ऑलरेडी में लगा हुआ है कार में, रिवर्स पार्किंग असिस्टेंट, और मैं अभी ये कैमरा लगाने वाला हूँ। ठीक है, तो देखिए जो वायर आ रहा है ना, वहीं से वायर इसका आएगा। तो मैं सबसे पहले तो यहाँ से ये जो पैकिंग लगी हुई है, ठीक है, इसे मैं निकालूंगा। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि ये वाला जो ये वाला जो कवर है मैं इसको आसानी से यहाँ से उंगली की मदद से, हाथ की मदद से निकाल पाऊँगा। एक हाथ से देखिए दोस्तों कैमरा पकड़ना है, एक हाथ से जो है रिकॉर्डिंग करनी है, एक हाथ से काम करना है, तो थोड़ा मुश्किल हो रहा है मेरे सामने भी, इसलिए आउट ऑफ फोकस हो रही है थिंग्स, तो थोड़ा उसको जो है आप इग्नोर कीजिएगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने ये निकाल लिया। आप देखेंगे जो पार्किंग असिस्टेंट के वायर जहाँ से आ रहे हैं वहीं पर इन वायर्स को मैं यहाँ पर घुसा देता हूँ, ठीक है। इस screen को यहाँ पर dashboard पे माउंट कर देंगे, चिपका देंगे। और अभी मैंने वायर जो है नीचे की तरफ यहाँ से डाल देंगे। अच्छा, पीछे की तरफ हमें कैमरा लगाना है। मेरी कार में पहले कैमरा लगा हुआ था ऑलरेडी, ठीक है। तो ये कैमरा का screen एक्चुअल में ख़राब हो गया है और कैमरा भी नाइट विजन वाला नहीं था, उसमें जो है एलईडीज़ नहीं थे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डिक्की को खोला है और अभी आप देखेंगे कि मुझे ये जो है यहाँ पर install करना है। तो उसके लिए सबसे पहले जो पीछे का जो हमारा ये बम्पर है इसे निकालना है। तो यहाँ पर ये दो नट्स हमें खोलना होगा, एक और नीचे भी है, तीसरा भी है, ठीक है। और इस कैमरा को फिर मैं निकाल लूँगा और नया कैमरा यहाँ पर मैं install कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो है पैकिंग लगी हुई है रियर डोर पे, मैं इसको इस तरह से निकाल देता हूँ, ठीक है। इसको निकालने के बाद हम यहाँ पर आ, सबसे पहले हम वो बोल्ट खोल लेते हैं। बोल्ट खोलने के बाद जो पीछे का ये जो बम्पर है, बम्पर को नीचे डाउन कर देंगे। ये बोल्ट एक खोल लिया हमने, दूसरा बोल्ट यहाँ पर है, उसका भी हटा दिया, लेकिन अभी तीसरा बोल्ट भी है यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर एकदम सेंटर में जहाँ पर इसका लॉकिंग होता है ना, यहाँ पर है, इसे खोलना है हमें, ठीक है। यहाँ कैमरा के जस्ट ऊपर है, कैमरा तो हमने निकाल लिया है। ये चलिए, तो अभी देखिए यहाँ पर हमें दूसरा कैमरा लगाना है। ये हमारा नया कैमरा है, इसे इसमें यहाँ पर फिक्स करना है। साथ में जो ड्रिल बिट आया है उससे आप ड्रिल करके ऐसा छेद कर पाएंगे और इन जो केबल्स है, ये कनेक्टर से वन बाय वन इसको इंसर्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये इंसर्ट हो गया। वायर को धीरे धीरे अंदर डालेंगे और फिर ये कैमरा यहाँ पर फिक्स कर देंगे। पर कैमरा यहाँ पर पूरा फिक्स नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि कैमरा को हमें जो है थोड़ा सा फिक्स करना रहेगा, मतलब हमें बाद में सेट करना रहेगा टॉप और बॉटम, तो ये घूम सके, इसलिए इसको पूरा अभी फिक्स नहीं करेंगे। चलिए इसके जो वायर्स है इसको कहाँ पर कनेक्शन करना है ये मैं बता देता हूँ। देखिए बहुत ही सिंपल है, जैसा हमने टेस्टिंग में किया था। ये वाला जो वीडियो का केबल है, है ना, ये वाला येलो, सॉरी ये इसमें रेड में नहीं लगेगा, येलो में लगेगा। और सॉरी मैं गलत क्यों कर रहा हूँ, एक हाथ से काम करना पड़ रहा है इसलिए प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो ये वाला येलो वाला जो है ये इसमें लगा देंगे, ओके। और हमारा जो डी सी ट्वेल्व वोल्ट का आया था जैक, उसको हम यहाँ पर कैमरा के ट्वेल्व वोल्ट इनपुट में यहाँ लगा देंगे, रेड वाले सॉकेट में, ऐसे, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए ये जो जॉइंट लगे हैं ना, इस पर कोई भी मॉइस्चर नहीं आए, पानी ना लगे, डर्ट नहीं आए, इसलिए हम इसके ऊपर टैपिंग कर देंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो पॉज करके मैं टेप लगा देता हूँ। यहाँ पर टेप लग चुकी है। अब इसके वायर जो है कहाँ से जाएंगे, देखिए ये लाइट जो है हमें ये लाइट खोलनी पड़ेगी, ये दोनों बोल्ट खोल कर, और फिर इसमें जो हमारी लाइट है रिवर्स वाली, ठीक है। रिवर्स में दो लाइट ग्लो होती है दोनों तरफ एक एक, तो उससे हमें कनेक्ट करना है, कैसे मैं बताऊंगा, ठीक है। चलिए इसको हमने यहाँ खोल दिया। तो ये जो लाइट होती नीचे वाली आप देख रहे हैं, ये लाइट जो है जैसे हम रिवर्स गियर लगाते हैं तब ये ग्लो करती है, ठीक है। तो उसी से हम सप्लाई जो लेंगे, डेफिनेटली ये ट्वेल्व वोल्ट की लाइट है। तो यहाँ पर जो दो वायर आ रहे हैं लास्ट वाले में, यहाँ पर नीचे जो ग्रीन और ब्लैक है, तो ग्रीन पॉजिटिव है, ब्लैक नेगेटिव है। बाकी आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं इनकी पोलैरिटी। अब यहाँ पर हम कनेक्ट कर देंगे, जो रेड वाला वायर है ना ट्वेल्व वोल्ट इसका कनेक्टर का, उसे हम यहाँ ग्रीन से कनेक्ट कर देंगे और ब्लैक को ब्लैक से कनेक्ट कर देंगे, तो ट्वेल्व वोल्ट की सप्लाई हमारे जो है कैमरा को चली जाएगी, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे वीडियो पॉज करके कनेक्ट कर देता हूँ और टैपिंग भी लगा दी है मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दोनों कनेक्टर लगा दिए हैं, कौन से, जो screen में जाएगा वो भी और जो कैमरा में जाएगा वो भी, उन दोनों की वायरिंग यहाँ कर दी है। अब हम क्या करेंगे, ये जो वीडियो सिग्नल है वो यहाँ से अंदर डालेंगे कार में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको स्पेस दिखाई दे रही है ना जहाँ से वायर्स आ रहे हैं, डेफिनेटली यहीं से जो है ये वायर्स अंदर जाएंगे। उसके लिए ये पैकिंग भी हमें निकालनी रहेगी, ठीक है। इसको इस तरह से निकाल देते हैं और यहाँ पर ये जो कवर्स है इनको हटाना होगा, यहाँ पर ये ट्रे भी हटानी पड़ेगी। ये सब हटा के मैं फिर मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। देखिए मैंने सब हटा दिया है और अब मैं कार के अंदर आ गया हूँ और ये वायर जो है मैं वहाँ से अंदर ले आया हूँ, ठीक है। चलिए अगेन अब कार की जो screen है इसके अंदर मैं जोड़ देता हूँ वीडियो भी और पावर सप्लाई भी। अब कार को हम रिवर्स में लेंगे एक बार और देखेंगे कि पीछे की लाइट जो ग्लो करती है उसके साथ साथ हमारी कैमरा और ये screen ऑन होती है या नहीं होती है, ठीक है। तो इसको मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया ट्वेल्व वोल्ट पावर सप्लाई को और वीडियो इनपुट को, ठीक है। ये यहाँ पर कंप्लीट हो गया। देखिए एक हाथ से करने में थोड़ा प्रॉब्लम मुझे आ रहा है, थोड़ा आप भी एडजस्ट कीजिएगा, आउट ऑफ फोकस हो रही है कुछ थिंग्स, ठीक है। चलिए तो ये हमने screen लगाई। अब मैं कार को जो है ऑन करता हूँ और रिवर्स गियर लगाता हूँ। रिवर्स गियर लगाते ही ये screen जो है कैमरा का डिस्प्ले शो करना चाहिए, ओके। तो अभी देखिए ये कैमरा ऑन हुआ है रिवर्स पार्किंग ऑन करते ही, और आप देखेंगे कि कैमरा का लाइट भी जल रहा है और यहाँ पर screen पर हमें व्यू दिखाई दे रहा है कैमरा का, ठीक है। तो इतना ही हमें देखना था, काफ़ी अच्छा है, चल गया है, ओके। तो अब वायर्स को हम क्या करेंगे, धीरे धीरे फैलाकर आगे तक डैशबोर्ड तक ले जाएंगे। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसानी से आप ले जाएंगे। जैसे वन बाय वन हम पैकिंग खोल रहे हैं ना, इस कैमरा को यहाँ पर हम थोड़ा सीधा कर लेंगे, screen में देख लेंगे कैसा सीधा होगा। अभी देखिए सीधा दिख रहा है, ज़मीन नीचे दिख रही है, आसमान ऊपर दिख रहा है, मतलब ये सीधा है, ठीक है। फिर भी इसे पूरी तरह से फिक्स नहीं किया है, डैशबोर्ड पर लगाने के बाद मैं इसे पूरी तरह से फिक्स करूँगा, ठीक है। तो इन वायर्स को हम नीचे नीचे ले आएंगे पैकिंग के, यहाँ देख रहे हैं नीचे जो कारपेट है उसके साथ साथ, और इन वायर्स को हम यहाँ तक ले आए हैं। और अब हमने जो है हमारी ये जो हमारी screen है इसके भी जो कनेक्टर है उसके ऊपर भी टैपिंग लगा दी है, ठीक है।
टेप लगाने से क्या होगा कि एक तो इसमें डस्ट नहीं आएगी, मॉइस्चर नहीं आएगा, पानी नहीं आएगा, अगर चूहे वगैरह तो इसे कुतर भी नहीं पाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इसे हमने लगा दिया। कार हम ऑन कर रहे हैं। कार ऑन करने के बाद हम यहाँ पर रिवर्स देंगे हमारी कार में। तो ये हमने कार में जो हमारा रिवर्स है इसे दे दिया है और रिवर्स देते ही आप देखेंगे कार में कैमरा ऑन हो गया है पीछे का और स्क्रीन में दिखाई देने लग गया है पीछे का व्यू, ठीक है। तो हमने जो है पूरी तरह से इंस्टॉल कर दिया है हमारे कार में कैमरा, ठीक है। तो आई होप आपको कनेक्शन समझ में आ गए होंगे, बहुत ही सिंपल थे। रिवर्स वाली जो लाइट है, रिवर्स गियर के साथ पीछे जो लाइट चलती है ना टेल लाइट में, उसके जो दोनों वायर्स है उसके साथ हमने जो 12 वोल्ट ले लिया है और स्क्रीन को भी दिया है और कैमरा को भी वहीं से हमने दिया है, ठीक है। देखिए यहाँ से गियर बंद कर रहा हूँ मैं तो ये बंद हो रहा है, वापस रिवर्स गियर लगाते ही वापस की स्क्रीन ऑन हो रहा है। तो इस आई होप दोस्तों आपको सारी वायरिंग समझ में आ गई होगी। देखिए जो कैमरा और स्क्रीन जो है मैंने केवल एक हज़ार चार सौ रुपये में परचेज़ किया है Amazon से। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप इस कैमरा को इंस्टॉल करवाते हैं किसी गैरेज से तो वहां पर वो चार्ज करेंगे लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ केवल इंस्टॉलेशन के, जो कि इंस्टॉलेशन बहुत ही ईजी है। तो मैंने आपको बता दिया, आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। Thank you very much, have a good day and love you all.